हेलो दोस्तों, welcome back free circuit lab में आपको स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे oscilloscope के बारे में, इस चीज़ को कैसे यूज किया जाता है और ये क्या है एक्चुअली, कितना इंपॉर्टेंट है ये आपके लाइफ में अगर आप इलेक्ट्रॉनिक्स हॉबीस्ट है। तो गाइज एक मल्टीमीटर बहुत ही कम प्राइस में आता है और ये बहुत सारे चीज़ें को मेजर कर सकता है, जैसे कि AC voltage, DC voltage, temperature और कई सारे चीज़ें जैसे कि continuity, diode voltage drop, frequency, ampere, milli ampere, no contact voltage और बहुत सारे चीज़ें मिल जाता है मल्टीमीटर के अंदर। तो ये इतना कम प्राइस में इतना सारा चीज़ें ऑफर करता है, लेकिन ये जो ऑसिलोस्कोप्स होते हैं इसका प्राइस होता है लगभग बीस तीस हज़ार चालीस हज़ार जैसा, और ये बस मेजर करता है वोल्टेज और कुछ भी नहीं। तो भाई साहब एक पैरामीटर को मेजर करने के लिए हम इतना पैसा खर्च क्यों करें? तो डेफिनेटली कुछ खास बात है इसके अंदर। तो चलिए इसी को हम लोग फाइंड आउट करने की ट्राई करते हैं। तो ये है एक oscilloscope डिवाइस, इसका ये है पावर स्विच। तो इसको पावर ऑन करेंगे तो डिस्प्ले में आपको कुछ नज़र आएगा, वो है सिग्नल्स जो आप लोग इन दोनों पिन में फीड करेंगे। ये दोनों होता है दो चैनल, ये है चैनल वन, ये है चैनल टू। तो ये दो चैनल स्कोप है, इसलिए दो चैनल है यहाँ पर। तो चार चैनल स्कोप भी आता है और बहुत सारी चीज़ें आता है। ये है एनालॉग oscilloscope, मतलब कि इसका डिस्प्ले जो है वो एनालॉग टाइप की है। ये कैथोड रे oscilloscope यानी CRO नाम से जाना जाता है इसको। तो इसके मदद से अगर आप लोग कुछ सिग्नल्स देखेंगे तो इस तरह से डिस्प्ले में दिखाई देता है। तो ये सिग्नल्स की जो वोल्टेज है वो टाइम के रेस्पेक्ट में कितना चेंज हो रहा है वो दिखा रहा है। तो इस तरफ ये एक्स एक्सिस में टाइम दिखाता है और ये वाई एक्सिस में ये वोल्टेज की इंडिकेट करता है, मतलब वोल्टेज कब कितना था, कौन सी मिली सेकंड में, कौन सी नैनो सेकंड में कितना वोल्टेज था, ये भी मेजर करता है। ये बहुत ही फास्ट है। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है ट्वेंटी मेगाहर्ट्ज तक ये मेजर कर सकता है। तो डेफिनेटली मल्टीमीटर्स उतना फास्ट नहीं है, ये लगभग एक सेकंड में तीन बार तक मेजर कर सकता है, लेकिन ये एक सेकंड में ट्वेंटी मिलियन टाइम्स की मेजर देता है। मतलब कि एक सेकंड में अगर कोई वोल्टेज ट्वेंटी मिलियन बार चेंज होता है, मतलब दो करोड़ बार चेंज होता है, उसको भी ये यहाँ पर डिस्प्ले कर सकता है। तो डेफिनेटली ये एक खास बात है इस oscilloscope का। तो ये एक ही चीज़ को मेजर करते हुए बहुत सारे चीज़ों का पता हमें दे सकता है, जैसे कि ये ओनली वोल्टेज को मेजर करते हुए phase difference, AC voltage, DC voltage, milli volt, frequency और कई सारे चीज़ें की मेजरमेंट हमें कर देता है। तो चलिए जानते हैं ये डिवाइस कैसे काम करता है, इसका डिस्प्ले कैसे काम करता है। तो इसका डिस्प्ले में इस तरह की एक डॉट आता है, जो इसके पीछे जो इलेक्ट्रॉन गन है उससे एक बीम फायर होती है और उस बीम के थ्रू यहाँ पर डिस्प्ले में एक लुमिनेंस चीज़ दिया गया है, जहाँ पर इलेक्ट्रॉन स्ट्राइक करने से एक डॉट प्रोड्यूस होती है। तो इस तरह से इसका डिस्प्ले काम करता है, जैसे सी आर टी टी वी का डिस्प्ले काम करता है वैसे ही टेक्नोलॉजी ये है। तो यहाँ पर ये डॉट जो है इसको एक्स वाई एक्सिस में इस तरह से स्वीप किया जाता है। तो इसको अगर हम लोग हाई स्पीड में देखना चाहें तो हमें कुछ ऐसा एक लाइन देखने को मिलेगा। तो इस लाइन के थ्रू अगर आप लोग यहाँ पर कोई फंक्शन जनरेट करके इसमें देते हैं तो आपको कुछ इस तरह की दिखाई देगा। तो इसको अगर हम लोग स्लो देखें तो डिस्प्ले कैसे काम कर रहा है ये पता चलेगा। देखिए ये डॉट जो है उस सिग्नल के अकॉर्डिंग वेरी कर रहा है। यहाँ पर हमने सिग्नल दे रहे हैं ट्रायंगल वेव 1.1 हर्ट्ज की, मतलब कि एक सेकंड में 1.1 पल्स जनरेट करता है।
तो इस चीज़ का अगर हम लोग स्पीड कर देते हैं, इसका फ्रीक्वेंसी भी बढ़ा देता है, तो ये कुछ इस तरह की लाइन दिखाता है हमें। तो यही एक रिप्रेजेंटेशन है कि ये सिग्नल किस तरह से काम कर रहा है, हाई स्पीड सिग्नल। अब यहाँ पर जो कंट्रोल्स मिलता है उसमें से ये तो है पहला पावर की, ये है पावर इंडिकेटर, और ये है इंटेंसिटी डिस्प्ले की ब्राइटनेस, और ये है डिस्प्ले की फोकस, मतलब कि जो इलेक्ट्रॉन बीम यहाँ पर प्रोजेक्ट हो रहा है उसका फोकसिंग करने के लिए इसको यूज किया जाती है। और यहाँ पर दो चैनल है, दो चैनल के लिए जो कंट्रोल्स है यहाँ पर ये कंट्रोल है फर्स्ट चैनल के लिए, ये कंट्रोल है सेकंड चैनल के लिए, और ये है ट्रिगरिंग कंट्रोल और हॉरिजॉन्टल कंट्रोल आप कह सकते हैं। जो हॉरिजॉन्टल में बीम को इस तरह से स्कैन किया जाता है उसका कंट्रोल ये है। ये मैंने दो चैनल को ऑन कर दिया। तो यहाँ पर ये फर्स्ट चैनल में मैंने इनपुट किया, इसका जो एक कैलिब्रेशन के लिए वेव निकलता है यहाँ से, यही खुद एक वेव निकलता है, एक square wave half volt peak to peak one kilo hertz की। तो इसी को मैंने यहाँ पर चैनल वन में फिट किया और चैनल टू में मेरा फंक्शन जनरेटर से फंक्शन यहाँ पर फिट किया। यहाँ पर दो स्विच है चैनल वन और चैनल टू के लिए, तो दोनों ही ऑफ है, तो ये दोनों चैनल ऐड हो जाएगा। दोनों चैनल यहाँ पर ऐड होके आ रहा है डिस्प्ले में। देखिए स्क्वायर वेव और ट्रायंगल वेव एक साथ ऐड होके डिस्प्ले में आ रही है। अब अगर हम लोग किसी इंडिविजुअल स्विच को प्रेस करते हैं तो ये एक चैनल को एक्टिवेट करता है। तो इसको ऑफ करके इसको प्रेस करेंगे तो ये चैनल वन को एक्टिवेट कर दिया। अब दोनों चैनल को एक्टिवेट करने के लिए दोनों स्विच को दबा कर रखना है। तो ये हो गया चैनल सिलेक्शन। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर एक चैनल के लिए वोल्टेज एक्सिस की मैग्निफिकेशन है। तो देखिए ऊपर में जो चैनल वन है इसका वोल्टेज एक्सिस बढ़ रहा है, देखिए, ओके। और ये है चैनल टू के लिए वोल्टेज एक्सिस यानी मैग्निफिकेशन। कैमरा की फ्रेम रेट की वजह से यहाँ पर डिस्प्ले थोड़ा सा आपको अजीब दिख रहा होगा, लेकिन ये ऐसे नॉर्मली आंखों में नहीं दिखता ऐसा। अब जब दोनों चैनल एक्टिवेटेड है तब यहाँ पर चैनल कौन सी चैनल ट्रिगर होगा वो भी यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। अब ये डिस्प्ले में फिक्स सिग्नल आने के लिए इसको ट्रिगर करना ज़रूरी है। ये सिग्नल ट्रिगर नहीं है इसलिए चल रहा है ये। तो यहाँ पर ये जो चैनल ट्रिगरिंग है इस सब मेनू से आप लोग इसको ट्रिगर कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मेनू में यह क्या क्या है, दोनों चैनल को जस्ट एक्टिवेट कर देता हूँ। तो यहाँ पर दोनों चैनल एक्टिवेट हो चुका है। यहाँ पर दो बटन मिल जाता है, चैनल वन और चैनल टू, और ये अल्टरनेट। तो इन दोनों बटन में से किसी एक को अगर प्रेस करेंगे तो एक चैनल ट्रिगर होगा, दूसरा चैनल ट्रिगर नहीं होगा। और यहाँ पर इसको दबाएंगे तो ये ट्रिगर हो गया और ये ट्रिगर नहीं है। अब दोनों को ही प्रेस कर देंगे या फिर दोनों को ही ऑफ कर देंगे तो दोनों चैनल ही एक साथ ट्रिगर हो जाएगी अल्टरनेट मोड में। यहाँ पर नीचे ए एल टी लिखा हुआ है। और यहाँ पर एक्सटर्नल ट्रिगर का भी ऑप्शन है। ये एक्स्ट बटन को दबाकर यहाँ पर इस वाले बी एन सी कनेक्टर में अगर कोई सिग्नल एक्सटर्नल से दिया जाए तो उसके थ्रू ये ट्रिगर होगा।
बेसिकली ट्रिगरिंग का मतलब क्या होता है, ये डिस्प्ले में जो वेव फॉर्म ड्रॉ कर रहा है वो यहाँ से स्टार्ट कर रहा है, फिर एक बार ड्रॉ किया, फिर से वो जिस पॉइंट से स्टार्ट होगा उसी को ट्रिगरिंग बोलते हैं। मतलब कि कब ये स्टार्ट होगा तो ये एग्जैक्टली सेम सिग्नल बार बार ड्रॉ करेगा। अगर ये डिफरेंट सिग्नल बार बार ड्रॉ करता है तो हमें डिस्प्ले में इस तरह का दिखेगा, मतलब कि एक ही सिग्नल को ड्रॉ कर रहा है लेकिन डिफरेंट पॉइंट से ड्रॉ कर रहा है, इसीलिए हमें एक सिग्नल नहीं मिल रहा है। अगर हमें ये ट्रिगर हुआ सिग्नल मिलता है तो ये सेम इसी पॉइंट से बार बार ड्रॉ कर रहा है, इस पॉइंट से एक बार ड्रॉ किया फिर आके इसी पॉइंट से ये स्टार्ट करेगा, तो इसको बोलते हैं ट्रिगर। ओके, अब यहाँ पर ट्रिगर की स्लोप को भी कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ पर ये ऊपर से नीचे जाने वाले पॉइंट में ट्रिगर हुआ था, अब इस स्लोप को दबा देंगे तो ये नीचे से ऊपर जाने वाले पॉइंट में यहाँ पर ट्रिगर करेगी। ओके, और ये है ट्रिगर की एलईडी, ये जला मतलब कि ट्रिगर हो चुका है आपका। ये ट्रिगर लेवल आप सेट कर सकते हैं इसके थ्रू। देखिए एक लेवल के ऊपर चले जाता हूँ तो ये ये सिग्नल ट्रिगर नहीं हो रहा है। तो इस तरह से आप लोग लेवल एडजस्ट करके ट्रिगर भी कर सकते हैं। और यहाँ पर और कई सारे मेनू है ट्रिगरिंग के, ये उतना डिटेल्स में मुझे भी नहीं पता। अब चलिए यहाँ पर इस वर्टिकल सेक्शन को देखते हैं। ये हो गया पोजीशन एडजस्टमेंट चैनल वन के लिए, ये होगा पोजीशन एडजस्टमेंट चैनल टू के लिए, और हॉरिजॉन्टल पोजीशन ये है। तो दोनों ही चैनल एक ही साथ मूव करेगा हॉरिजॉन्टल पोजीशन में, क्योंकि हॉरिजॉन्टल में अगर दोनों डिफरेंट से मूव करे तो यहाँ पर हमें फेज डिफरेंस नहीं मिलेगा, क्योंकि टाइम तो इंडिपेंडेंट है सबके लिए, इसलिए टाइम एक्सिस में इसको एक साथ ही मूव करना होगा। अब यहाँ पर दो कंट्रोल और है, ये है ग्राउंड, मतलब कि किसी एक चैनल को आप लोग ग्राउंड कर सकते हैं। ये देखिए, तो ये है चैनल टू के लिए दिखाया तो ये देखिए ग्राउंड कर दिया, मतलब कि जीरो वोल्ट कहाँ पर है उसको आप लोग देखने के लिए इसको ग्राउंड कर सकते हैं। ये जो सिग्नल है इसका वोल्टेज को चेक करने के लिए हमें जीरो वोल्ट कहाँ पर है वो चेक करना पड़ेगा। तो इसको ग्राउंड करके आप लोग जीरो वोल्ट चेक कर सकते हैं। अगर ये ठीक जगह पर नहीं है तो इसको आप लोग मूव करके ठीक जगह पर जीरो वोल्ट को ले जा सकते हैं। उसके बाद आप लोग इस ग्राउंड को हटा देने से ये सिग्नल जो है जीरो वोल्ट के अक्रॉस में दोनों तरफ सिमेट्रिकली डिस्ट्रीब्यूटेड होगा। बाकी यहाँ पर एक फाइव एक्स जूम का फीचर है, मतलब कि वोल्टेज एक्सिस में ये तो जूम कर रहा है, उसके साथ साथ आप लोग इसको दबाने से एक साथ में फाइव एक्स जूम पा सकते हैं। और यहाँ पर टाइम एक्सिस के लिए ये है फाइव एक्स जूम का नॉब, तो इसको दबा देंगे तो फाइव एक्स शिफ्ट हो जाएगा ये वाला नॉब। और ये है चैनल वन के लिए फाइव एक्स जूम। अब आपको पहले बताइए ये दोनों स्विच को ऑफ कर देंगे तो ये दोनों सिग्नल एक साथ मार्ज हो जाएगी, मतलब कि ऐड हो जाएगी। तो हम लोग एडिशन कर पा रहे हैं, लेकिन सब्सट्रैक्शन कैसे करेंगे, मतलब कि दोनों चैनल के बीच माइनस करना है, तो उसको करने के लिए चैनल टू को इन्वर्ट कर देना है। ये है इन्वर्ट चैनल टू का ऑप्शन, तो इसको कर देंगे तो चैनल टू इन्वर्ट हो जाएगी और ये एडिशन वाला सिस्टम ये सब्ट्रैक्ट करेगी। अब देखिए दोनों चैनल को दिखाते हुए आपको ये चैनल को इन्वर्ट करके दिखाता हूँ। देखिए ये चैनल उल्टा हो जा रहा है। और दोस्तों यहाँ पर एक और बटन है, ये है चॉप और अल्टरनेट मोड। तो ये मोड क्या है बेसिकली, तो इसके लिए हमें इसको स्लो करना पड़ेगा। तो देखिए डिस्प्ले जब स्लो है, देखिए ये एक बार पहले चैनल वन को ड्रॉ कर रहा है, फिर जाके ये चैनल टू को ड्रॉ कर रहा है। तो ये है अभी अल्टरनेट मोड में। अगर हम लोग इसको चॉप मोड में दे देते तो दोनों चैनल को एक साथ में ड्रॉ करेगी। देखिए मतलब कि बहुत ही हाई स्पीड में ये स्विच कर रहा है। हमारे पास पॉइंट एक ही है, जो डिस्प्ले में पॉइंट है वो एक ही है, दो नहीं है। तो ये एक ही पॉइंट दो चैनल को ड्रॉ करता है। तो ये कैसे ड्रॉ करेगा इसका ही कंट्रोल है। या अगर आप चाहते हैं कि ऑल्टरनेटली ड्रॉ करे तो ऑल्टरनेट करेगा, और चॉप मोड में ये बहुत हाई स्पीड में एक एक चैनल को ड्रॉ करता जाएगा, हमें पता भी नहीं चलेगा। तो ये है चॉप और ऑल्टरनेट का फीचर। यहाँ पर एक स्विच है डीसी एसी कपलिंग का, इसको दबा देंगे तो इस वेब में अगर कोई डीसी कंपोनेंट है उसको फिल्टर करके ओनली एसी कंपोनेंट को लेगा। अब हमारे पास नेक्स्ट थिंग है एक्स वाई मोड। यहाँ पर देखिए नीचे एक्स वाई लिखा हुआ है, तो इस चीज़ को पूरा इस तरफ घुमा देने से ये एक्स वाई मोड में आ जाती है। तो हो सकता है आपके स्कोप में ये दूसरी कहीं जगह पर हो ऑप्शन, तो एक स्विच के जैसा यहाँ पर रहता है एक्स वाई मोड, तो उसको भी दबाने से ये एक्स वाई मोड में चली जाती है। तो एक्स वाई मोड एक्चुअली है क्या? तो ये स्कोप पहले क्या कर रहा था नॉर्मल मोड में, ये इस तरफ एक स्कैनिंग कर रहा था, वो किसी इनपुट सिग्नल के ऊपर डिपेंडेंट नहीं है। इन दोनों में जो इनपुट देंगे वो बस वोल्टेज एक्सिस में इस बीम को स्कैन कर सकता है, लेकिन इसका जो हॉरिजॉन्टल एक्सिस इसको हम लोग कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। तो ये जो है डिस्प्ले करता है वोल्टेज ओवर टाइम का डाटा। तो अगर हमें वोल्टेज ओवर वोल्टेज या फिर वोल्टेज ओवर करंट या फिर कोई और पैरामीटर के साथ वोल्टेज को प्लॉट करना हो इस डिस्प्ले में, इसलिए हम लोग यूज करते हैं एक्स वाई मोड को। तो इसमें क्या होता है, चैनल वन जो है एक्स का काम करता है, चैनल टू वाई का काम करता है। तो इसको आप लोगों को दिखा भी देता हूँ। तो ये देखिए मैं 1.5 हर्ट्ज की एक सिग्नल दे रहा हूँ और इसको चैनल वन में दूंगा तो ये एक्स एक्सिस में बीम को स्कैन करेगा। अगर इसको चैनल टू में देता हूँ तो ये वाई एक्सिस में बीम को स्कैन कर रहा है। और इसका स्कैनिंग की सिस्टम को हम लोग इस सब नॉब्स के मदद से चेंज कर सकते हैं और इसका पोजीशन वगैरह भी एडजस्ट हम लोग कर सकते हैं। एनीवे, तो एक्स वाई मोड एक बहुत ही अहम फीचर है oscilloscope का। इसके थ्रू आप लोग कोई कंपोनेंट का वोल्टेज ओवर करंट का जो प्लॉट होता है, मतलब कि कैरेक्टरिस्टिक कर्व्स, ये सब इस डिस्प्ले में प्लॉट कर सकते हैं। तो इसके बारे में एक अलग वीडियो बनाऊंगा। और इनफैक्ट एक्स वाई मोड को यूज करते हुए आप स्पेशल सिग्नल बना करके इस डिस्प्ले में कुछ पिक्चर्स को भी डिस्प्ले करा सकते हैं टीवी के जैसा। अब चलिए, हमारे पास एक अननोन सिग्नल है, इस सिग्नल का फ्रीक्वेंसी हम लोग चेक करेंगे, तो वो कैसे करेंगे? तो इस टाइम एक्सिस को घुमाकर हम डिस्प्ले में इसका एक इस एक्सिस को स्विच कर सकते हैं। अब यहाँ पर डिस्प्ले में कुछ स्केल लिखा हुआ है, देखिए स्केल दिया हुआ है कुछ, तो इस स्केल के साथ इस जो वेव है इसको मैच कराना होगा। तो इसके लिए हम लोग पोजीशन एडजस्टमेंट्स को घुमाएंगे। जैसे यहाँ पर ये है वर्टिकल पोजीशन और ये है हॉरिजॉन्टल पोजीशन, तो इसको घुमा करके हम लोग इसको एक फिक्स्ड पोजीशन में लाएंगे जो स्केल्स है इसके अकॉर्डिंग। ओके, तो इसका एक पिक को हमने स्केल की जो मिडिल है यहाँ पर लगा दिया। अब स्केल की दूसरा जो पिक है वो कहाँ पर गया वो देखना होगा। तो दूसरा पिक कितना तक गया, ये एक डिवीजन, दो डिवीजन, उसके बाद कुछ गया है। तो यहाँ पर कुछ कुछ मार्किंग दिया गया है, ये पॉइंट टू करके होता है। तो दो डिवीजन गया है, उसके बाद पॉइंट टू, पॉइंट टू और पॉइंट टू, मतलब तीन बार पॉइंट टू गया, टू पॉइंट सिक्स डिवीजन हुआ है। अब यहाँ पर हम लोग चेक कर लेंगे ये रोटारी जो है कहाँ पर सेट किया हुआ है। ये पॉइंट टू डिवीजन में सेट किया हुआ है, ये थोड़ा सा हिला हुआ है लेकिन ये पॉइंट टू ही है। उसके बाद ये पॉइंट वन और ये फिफ्टी में चला गया। तो ये पॉइंट टू क्या है, पॉइंट टू ये जो घर है इस घर के अंदर देखिए मिली सेकेंड लिखा हुआ है, उसके बाद इस घर के अंदर सेकंड लिखा हुआ है, ये है माइक्रो सेकंड की घर इतना तक, तो ये मिली सेकंड है, मतलब कि पॉइंट टू मिली सेकेंड एक एक घर में है। ये जो बड़ा बड़ा घर है यहाँ से यहाँ तक एक होता है पॉइंट टू मिली सेकेंड, जब ये रोटारी इस पॉइंट टू पोजीशन में होता है। तो हमारा ये यहाँ पर रीडिंग आया टू पॉइंट सिक्स और ये पॉइंट टू मिली सेकेंड करके है, तो इसलिए हमें यहाँ से पता चल जाएगा इस सिग्नल का पीरियड क्या है। सो two point six into point two, तो ये zero point five two milli second की है एक एक डिवीजन। सो 0.52 मिली सेकेंड मतलब कितना सेकेंड होता है, सो इसको डिवाइड करना होगा एक हज़ार से, तो इतना सेकेंड 5.2 point two into ten to power minus four, तो ये होता है zero point zero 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 five two second. अब इसको हम लोग वन बाई कर देंगे तो हमारा आंसर जो है मिल जाएगा। So one by answer, so ये 1.923 किलो हर्ट्ज का हो गया, मतलब कि 1923 हर्ट्ज की ये सिग्नल है। तो हम लोग देख लेते हैं हम लोग क्या सिग्नल दे रहे थे। तो देखिए यहाँ पर 1860 जैसा हर्ट्ज आया था, तो यहाँ पर 1900 समथिंग आया। तो ये बस थोड़ा सा एरर दिखाया क्योंकि हमने हमने कोई डिवाइस से मेजर नहीं किया, ये हम आंखों से देखकर मेजर किया, तो इस वजह से थोड़ा सा गलत आ सकती है, लेकिन ये ज़्यादा नहीं है। तो इस तरह से oscilloscope से फ्रीक्वेंसी मापा जाता है। जस्ट आपको क्या करना होगा, यहाँ पर इस स्केल में इसको फिट करना होगा। तो स्केल में देखना होगा एक एक पॉइंट से आइडेंटिकल दूसरा पॉइंट इसका कहाँ पर जा रही है। अगर एक स्क्वायर वेव होता है ये, तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ता, इसका इस पॉइंट से इस पॉइंट के बीच में डिफरेंस देखना होता। इस पॉइंट से इस पॉइंट नहीं, ये आधा सिग्नल है, उसके बाद बाकी आधा नीचे में है, तो ये इतना तक लेने से एक सिग्नल फुल होता है। तो यहाँ से यहाँ तक की जो डिफरेंस है वो हमें मेजर करना था इस तरह से, ओके। उसके बाद ये जो वैल्यू मिला है यहाँ से 2.6 या कुछ भी है, तो उसको मल्टीप्लाई करना होगा, ये रोटरी कहाँ पर है और ये यूनिट क्या है, मिली है या सेकंड है या फिर माइक्रो है, उस वो सब हमें ले, ले लेना होगा। उसके बाद हमें पता चल जाएगा इसका पीरियड कितना मिली सेकेंड या कितना सेकंड या कितना माइक्रो सेकंड है। उसके बाद हमें कैलकुलेटर में थोड़ा सा कर लेना है वन बाई उतना सेकंड में कन्वर्ट करें, ये मिली सेकंड हो या फिर कोई भी हो उसको सेकंड में कन्वर्ट करना होगा। उसके बाद वन बाई उसको कर देने से फ्रीक्वेंसी हमें मिल जाएगा। ये बेसिकली टाइम पीरियड दिखाता है यहाँ से।
उसके बाद हम लोग वोल्टेज कैसे मेजर करेंगे, इसका पिक टू पिक वोल्टेज कैसे मेजर किया जाएगा। ये देखिए वोल्टेज का नॉब। ओके, तो इस वोल्टेज का नॉब को एक सर्टेन जगह पर सेट करके हमें पोजीशन एडजस्ट करके इस, ये कितना घर तक जा रही है वो देखना होगा। ओके, तो मान लीजिए हमने इसको इस तरह से लगाया तो कितना घर गया देख लेते हैं। तो ये एक डिवीज़न गया, फिर दो डिवीज़न पूरा नहीं गया, point two, point four, point six तक गया, तो वन पॉइंट सिक्स गया है। सो वन पॉइंट सिक्स इंटू यहाँ पर कितना था ये, वो है फाइव पर, मतलब कि फाइव वोल्ट पर एक डिवीज़न, मतलब कि यहाँ से यहाँ तक फाइव वोल्ट, यहाँ से यहाँ तक फाइव वोल्ट। सो फाइव देके इसको मल्टीप्लाई करना वन पॉइंट सिक्स को, सो ये eight volt peak to peak ये सिग्नल है। तो इस तरह से वोल्टेज भी मेजर कर सकते हैं। तो दोस्तों आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया और इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला ऑसिलोस्कोप्स के बारे में। तो मुझे लगता है इसके बाद आप oscilloscope को अच्छे से हैंडल कर पाएंगे सही तरीके से। अब दोस्तों लास्ट एक चीज़ दिखा के इस वीडियो को एंड करूंगा। यहाँ पर देखिए एक और कंट्रोल है ट्रेस रोटेशन नाम का। तो ये एक्चुअली क्या है, तो इसमें एक स्क्रू ड्राइवर से एक पॉट है, इसको घुमाएंगे तो ये ट्रेस जो है रोटेट हो रहा है देखिए। तो इसके मदद से आप oscilloscope का जो ट्रेस है इसको रोटेट कर पा रहे हैं। तो अगर आपका ट्रेस जो है इस ग्राफ के साथ सेम नहीं है तो उसको आप लोग रोटेट करके फिक्स कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स मुझे लगता है ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आया और काफ़ी कुछ सीखने को मिला इस वीडियो से। अगर ऐसा है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हैं और इस तरह की इंटरेस्टिंग वीडियोज़ और सीखने वाले वीडियोज़ देखने के लिए हमारे चैनल की और वीडियोज़ देखिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों थैंक यू फॉर वॉचिंग, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में with fresh and new idea.